कर दूसरा आप देखने सब्सक्राइब कर सकते हैं तो वीडियो को आन तक देखिए ताकि आपको पूरा समझ में आ लेकिन उस वीडियो शुरुकरन से पहले आप से छोड़ी रिक्वेस्ट हमारी कि अगर आप कमर में तूट गई है आपको प्रियोग करते हैं तो आपकी जो हड़ी काफी जल्दी जुड़ जाएगी और आपकी हड़ी काफी जल्दी मजबूत भी हो जाएगी कबसद सौट अगर आपको कमर में दर्ड हो रहा है कहीं पर दर्ड हो रहा है और आपके अंदर कैलसियुक की कम्हीं हो गई तो वहां पर भी अगर आपका कैलसियुम सिरफ का प्रियोग करते हैं तो काफी अच्छा एम्हार देखने को मिलता है बस बड़े लोग हैं उनके डोज अलग रहेंगे जो बच्चें उनके डोज अलग रहेंगे बच्चों को कम-कम पिलाना है जो बड़े लोग हैं उनको ज़्यादा ज़्यादा इस सीरफ को लेना है तो आगे वीडियो में बताएंगे किसको कितना डोस देना है तो अगर आपकी कहीं हड़ी फैक्चर होगी कहीं पर गिर पड़े हाठ टूट गया है पर टूट गया है या फिर कमर में आपके मोचा गया है फिर गले में मोचा गया है हाथ में मोचा गया है कहीं पर भी मोचा गया है तो वहाँ पर अगर आप कैल्सियम क सिर्फ का प्रियोग करते हैं तो इससे आपके हड़िया काफी दवायों का प्रियोग किया लेकिन जब तक आपको रिस्पॉंस मिल रहा है जैसे ही आपने प्रियोग करना बंद कर दिया तो आपको रिस्पॉंस मिलना बंद हो गया तो जोडोग में अगर आपके बहुत ज़ाए दर्द हो रहा है और आपको चलने फिनने में प्राब्लम होती है यह काफी एदा ओल्ड एज में होता जो 40 प्लस हो जाती है उनको इस तरह की प्राब्लम देखने को मिलती है तो लोग अगर कैलसियम के सिरप का प्रियोग करते है जो छोटे बच्चे होते हैं उनके हड्या काफी एदा कमजूर होती है तो ठीक से चलने ही पाते हैं चलते हैं तो गिर जाते हैं या फिर उनके पैर काफी एदा पतले पतले होते हैं तो या फिर उनके हाइड जो बढ़ती नहीं है तो वो बच्चे अगर कैलसियम के सिरप क सब्सक्राइब कुनाय। तो आज हमारे हाथ में जो है इसका नाम है कै्ữ सेdoingसे मैं d3 इसमें जो दो रामकूर्ज ये डाला गया है calcium भी आपके हड़ी को मजबूत करता है vitamin D3 भी आपके हड़ी को मजबूत करता है, bone को power देता है आपकी काफी ज़्यदा, तो अगर आपकी हाथ पर कहीं पर fracture हो गए है और आपको plaster हुआ है और आप calcium की दाग खा रहे हैं उसके साथ में अगर आप calcium के syrup का भी प्रियोग करते हैं, तो काफी अच्छा रचल देखने को मिलता है, और फिर कोई बच्चा जो ठीक से चल नहीं पा रहा है, और पांस साल से ऊपर का हो गये, तो उसको भी आप ये सीरफ दे सकते हैं, कैलसियम अन डी-3, लेकिन अगर कोई बच्चा पांस साल से कम का है, त लाकि जो दो साल , पांच साल से उपर के होगे है उनको आठ अधर कालीचियРЕ सीर्प दे सकते हैं . तो आज हम बात कर रहे हैं , केलसीम्न । दिथरी के बारे में तो इसमें दो फार्मूले मेंशन किये गए हैं जो की काफी एचार यल देते हैं जैसे बच्चों के हाथ फेक्चर हो जाते हैं कहीं पर गिर पड़ते हैं फिर कुछ हो जाता है उनके हड्डिया जो हो जाते हैं हाथ पर कुछ भी टूड़ जाता है उनका तो डॉक्टर्स भी recommend करते हैं calcium के syrup का जैसे उनको plaster हो गया है तो अगर उनको calcium का syrup दिया जाए तो उनकी जो हड़िया तूट गई थी और काफी जोड़ जाएंगी और काफी जाएंगी और काफी जाएंगी हो जाएंगी यह फिर कुछ calcium का syrup दिया जाए एक से डेड़ महीने दो महीने तक लगाता तो उनके हड़िया जो मजबूत हो जाएंगी और फिर उनको इस तरह की प्रॉल्लम नहीं होगी यह फिर जो ओल्ड एज के के लोगें कोया होता है कि उनके अंदर केलश ministree k हो जाती उनकी हड़िया कमजोर हो जाती है तो उनके घुट्णों में दर्ड होने लगथ है कमर में दर्ड होने है नieu और उनकी जहां जहां भीunder है वहां-वहां पे दर्ड होने लगता है तो वह लोग अगर कार लिश हो जाता है तो वहाँ पर भी अगर वह लोग काplant कारे केलशियम का सिरु करते हैं तो काफ़ यह लिए अगर आपको कोई भी बीमारी नहीं एक दो वोटल केलसियम कैसि एनर्जी आएगी और आपके मदबूत होगी video के हीर भी काफी इच्छे रहेंगे और अपका सवास्त अफ्यकित रहेगा तो देखाते हैं आप की सिर्फ का किस तरीके से पैकिंग किससे आपको प्रियोग करना और ओर आपको बताएंगे तर देखो लिए किस तरीके से इसका का और इधर भी कैल्सिमन D3 और उपर इसके फार्मूले लिखे हुए हैं इधर इसकी जो है सारे फार्मूले और इसकी MRP दी हुए इसकी MRP 125 रुपए 125 रुपए में इसे आप किसमी मेडिकल स्टोर से जाके खरी सकते हैं कैल्सिम की सीरप को और दिखाते हैं इसकी पैकिंग इसका बॉटल कैसे दिखता है तो इसका बॉटल कुछ इस तरीके से दिखता है आप देख लीजिए और इसका जो होता है सीरप काफी गाढ़ा होता है और पीने में भी काफी अच्छा लगता है बच्चे भी इसका अगर प्रयोग करेंगे त के स्का सर्वाइं का इच्छा होता है तो बच्चे प्रयोग को कर सकते हैं महिलाह भी phase homicide क्रowners校ें के सीरफ का तो जो बच्चे पांस साल से लेके और अगर आपका बच्चा ठीक से चल नहीं पा रहा है या फिर उसके पैर में या हाथ में कोई प्रावलम है तो सारी प्रावलम दूर हो जाएगी हट डिस रेलेटेड और उसके अंदर अगर कैलसियम की कमी होगी तो भी दूर हो जाएगी या फिर कुछ लोग जो ज्यादा प्रावलम होती है तो लोग अगर कैलसियम के सिरफ का प्रयोग करते हैं तो काफी अच्छा जल देखने को मिलता है तो मुझे उम्मीद है कि आपको कैलसियम की सिरफ के बारे में सारे जानकारे मिल गए हुगी इस वीडियो में और अगर कोई जानकारी हमारे दौरा ना दी गए इस वीडियो में तो आप कमेंट करके हमसे पूर सकते हैं मिलते हैं आप से एक लए वीडियो में एक नए प्रोडेक्ट साथ में तब तक के लिए धन्यवाद आप अपना ख्याल लखिएगा